महाराष्ट्र के सीएम uddhav thackeray surgery के बाद लंबे समय से पूरी तरह से गायब हैं, उनको लेकर कोई बड़ी अपडेट नहीं आ रही है। लेकिन अब जब सीएम uddhav thackeray की हेल्थ जो है कुछ हद तक ठीक हुई है तो वो जो है इस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ही लेकिन अपनी विपक्षी पार्टियों के ऊपर हमला बोलना शुरू कर दिया है। अब जो है uddhav thackeray ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के ऊपर निशाना साधा है और उनके ऊपर कुछ टिप्पणी की है। आप लोगों को याद होगा कुछ टाइम पहले ही अमित शाह ने uddhav thackeray को लेकर कई बड़े आरोप लगाए थे। uddhav thackeray के ऊपर कई बड़े आरोप लगाए गए थे, जहां पर उनके द्वारा ये भी बोला गया था कि uddhav thackeray को, uddhav thackeray ने जो है बीजेपी को धोखा दिया था। उस टाइम भी उस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा था। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए महाराष्ट्र के सीएम uddhav thackeray ने अमित शाह के ऊपर निशाना साधता साधते हुए बोला कि इस टाइम कई नेता ऐसे हैं जो कि चुनाव के दौरान आम आदमी से चांद सितारों का वादा करते हैं और फिर बाद में उन वादों को जो है भूल जाते हैं। जब लोग उनसे पूछते हैं कि आपने चांद तारों का वादा किया था, तो वो नेता लोग कहते हैं कि चुनाव के दौरान ऐसी बातें कही जाती है इलेक्शन जीतने के लिए, लेकिन शिवसेना की जो पार्टी है वो ऐसी नहीं है, वो कभी भी उन वादों की पेशकश नहीं करेगी जिन्हें हम पूरा नहीं कर सकते। साथ में ही uddhav thackeray के द्वारा ये भी बोला गया कि शिवसेना के सुप्रीमो ने उन्हें कभी झूठ बोलना नहीं सिखाया, यानी कि बाल साहब ठाकरे के बारे में बोल रहे हैं कि उन्होंने कभी उनको जो है झूठ बोलना नहीं सिखाया, जिसकी वजह से वो जो है झूठ नहीं बोलते। लेकिन वहीं जब बात की जाए बीजेपी की पार्टी के, तो उनके जो बड़े पॉलिटिशियन हैं वो लगातार एक के बाद एक झूठ बोलते हैं जिस टाइम इलेक्शन आता है, लेकिन जैसे ही इलेक्शन ख़त्म हो जाता है तो वो अपने वादे भूल जाते हैं और बोलते हैं कि वो इलेक्शन, वो वादे जो थे वो इलेक्शन के टाइम में किए जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ वादे किए जाते हैं, उसको पूरा नहीं किया जा सकता। मतलब कि इन्होंने इस टाइम अमित शाह के ऊपर निशाना साधा है। साथ में ही आपको बता दूं कि uddhav thackeray government द्वारा एक बड़ा कदम उठाया गया है और इन्होंने जो मुंबई में रह रहे जो लोग हैं, आम, आम लोग हैं, उनके 500 स्क्वायर फीट ज़मीन पर, प्रॉपर्टी पर कोई भी टैक्स लेने से मना कर दिया है। मतलब कि अब जो है जिन लोगों के पास में 500 स्क्वायर फीट का प्रॉपर्टी है उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। ये जो है uddhav thackeray government के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।